सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। देखिए, बात हो रही है, हो रही थी और आगे भी होगी ये integration NCERT class 12। हमने 7.6 एक्सरसाइज डिस्कस की थी, उसमें 8 क्वेश्चन हमने एक वीडियो बनाया था, वो अपलोड है, देखा भी होगा आपने। उसके आगे क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर रूल लगाया जा रहा है प्रोडक्ट रूल। हमने बताया था कि मान लिया दो फंक्शन है integration में, first function into second function, और इसका इंटीग्रल करना है। तो यहाँ पर प्रोडक्ट रूल डिफरेंशिएशन का नहीं होता है कि first function into d by d x of second function plus second function d by d x of first function, नहीं होता है। यहाँ पर रूल चेंज होता है, ठीक है। रूल ये है first function into integral of second function minus d by d x of first function into integral of second function, जो भी रिजल्ट आएगा उसका, ये पूरे रिजल्ट का होल integration करते हैं। तो इस प्रकार से इसको इंटीग्रल का रूल लगाया जाता है। अब जो फर्स्ट सेकेंड फंक्शन है वो भी डिसाइडिंग एक, एक रूल होता है उसको डिसाइड करने का। रूल क्या है, देखिए इसमें एक कंसेप्ट है आईलेट का। आईलेट इतने प्रकार के फंक्शन अलजेब्रा में होते हैं। ये होता है exponential function, exponential function e to power x, a to power x, जो भी फंक्शन होते हैं वो ये है। ये है ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन, आप जानते हैं साइन कॉस टेन। ये एल्जेब्रिक फंक्शन, एल्जेब्रिक का मतलब होता है जैसे टू एक्स, एक्स स्क्वायर ऐसे फंक्शन है। ये है लॉगरिथमिक फंक्शन, लॉग वगैरह होता है। ये है इनवर्स फंक्शन, ठीक है। इतने ही प्रकार के फंक्शन होते हैं अलजेब्रा में। तो इनमें से जो पहले आएगा वो फर्स्ट माना जाएगा। पहला तो ये रूल हो गया, ठीक है। दूसरा ये रूल है कि भाई जिसका इंटीग्रल नहीं हो पा रहा है, क्योंकि डिफरेंशिएशन में क्या होता है कि सबका डिफरेंशिएशन हो जाता है, चाहे जैसा फंक्शन हो हम टी मान के उसको डिफरेंशिएट कर देते हैं, लेकिन जिसका डिफरेंशिएशन इंटीग्रल नहीं होता है उसको फर्स्ट मानते हैं। वो रूल 99.99% आईलेट लगेगा, लेकिन मान लिया कहीं एक आध परसेंट नहीं लग पा रहा है, तो जिस फंक्शन का इंटीग्रल नहीं होता है उसको फर्स्ट मानते हैं, ठीक है। दूसरी बात, अगर एक ही फंक्शन है और इंटीग्रल नहीं होता है, मान लिया लॉग एक्स का इंटीग्रल करना है और लॉग एक्स का इंटीग्रल होता नहीं, तो ऐसे फंक्शन में क्या करते हैं भाई, लॉग का इंटीग्रल होता नहीं तो हम क्या करते हैं, इनटू में 1 एक फंक्शन मान लेते हैं, उसको एक्स अलजेब्रिक मान करके उसको हम इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है। तो हमने 8 क्वेश्चन डिस्कस किए थे, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आज हम 8 के बाद क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि एक साथ पूरी एक्सरसाइज का अगर वीडियो बनाइए तो बहुत लंबा वीडियो हो जाता है, ठीक है, इसलिए वो ब्रेक करके बनाना, बनाना पड़ता है। अब बात करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की, ठीक है। This is ninth question.
ये एक्सरसाइज 7.6 NCERT की है। आई हमने कहा था इंटीग्रल में सबको आई मानते हैं। Integral of x cos inverse x, x cos inverse x d x. अब देखो अगर आप आईलेट की बात करें, आईलेट, तो ये है आपका इनवर्स फंक्शन यानी इनवर्स फंक्शन, और ये है आपका एल्जेब्रिक यानी एल्जेब्रिक। एल्जेब्रिक और इनवर्स में पहले कौन आ रहा है? इनवर्स आ रहा है। और हमने कहा जो पहले आएगा वो फर्स्ट माना जाएगा, जिसको फर्स्ट मानेंगे पहली बात। दूसरी बात, आप जानते हैं कि इनवर्स का इंटीग्रल डायरेक्ट होता नहीं, इसलिए मजबूरी में उसको इंटीग्रेट नहीं कर सकते। तो इसको फर्स्ट मानेंगे कॉस इनवर्स एक्स को, तो क्या होगा? Cos inverse x into integral of second function minus d by d x of first function into integral of second function. जो भी ये रिजल्ट आया है सेकेंड वाले टर्म का, इसका होल integration कर देंगे। जरा कैलकुलेशन जरूर चेक कर लीजिएगा, कभी-कभी क्या होता है कि प्लस माइनस कहीं गलती हो जाती है। अब वीडियो तो आगे बढ़ गया, पीछे तो पकड़ में आएगा नहीं, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। वैसे कोशिश की जा रही, गलती नहीं होगी। कॉस इनवर्स एक्स, एक्स का इंटीग्रल क्या होता है? X square by two minus, अब कॉस इनवर्स एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डिफ्रेंशिएट कॉस इनवर्स एक्स का क्या होता है? Minus one upon root one minus x square. तो ये जो माइनस होता है ना, प्लस यहाँ पर आ जाएगा, one upon under root one minus x square, और इसका इंटीग्रल क्या होगा? एक्स स्क्वायर बाई टू। बस यहीं पे गाड़ी रुक गई, क्योंकि इंटीग्रल में खास बात होती है कि फंक्शन इंटीग्रेबल होगा तभी इंटीग्रल हो सकता है। देखिए ध्यान से, इसको तो पहले कर दिया हमने, x square by two into cos inverse x plus one by two integral x square by under root one minus x square d x. जरा सावधान, अगर ये ऊपर वाला एक्स स्क्वायर ना होता, ना होता तो one upon root one minus x square का इंटीग्रल साइन इनवर्स एक्स भी होता है और माइनस कॉस इनवर्स एक्स भी होता है, लेकिन ये है, अब क्या इसे हटाया जा सकता है? तो देखिए कई तरीके होते हैं, आप एक्स को साइन थीटा मान के इसको चेंज कर लो तभी हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है, देखिए ध्यान से, अगर यहाँ पर ये सेम चीज ऊपर हम ले आवें तो काम चल जाएगा। जरा ध्यान से समझिएगा, अगर इसमें हम माइनस वन कर दें और प्लस वन कर दें कोई दिक्कत, हम ये सेम चीज ऊपर लाने की कोशिश कर रहे हैं, आप कहीं कर सकते हैं आप। अब देखो ध्यान से, ये होगा एक्स स्क्वायर बाई टू, जरा राइटिंग गंदी हमारी है, कंटेंट अच्छा होगा इसकी चिंता मत करिएगा। वन बाई टू इंटीग्रल, देखो इसमें वन लिखा रहने दो, चूंकि हमको एक्स स्क्वायर निगेटिव चाहिए ना, तो ये जो दो टर्म है ना इसमें माइनस कॉमन ले लो तो अंदर आएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर और upon under root one minus x square d x. कर सकता हूं मैं, है ना। अब देखो इसको इसके नीचे अलग कर दो, इसको इसके नीचे अलग कर दो, कर देते हैं। देखिए ये नोट कर लीजिएगा। एक बात ध्यान रखिएगा कि कॉस इनवर्स एक्स और साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन सेम होता है, ठीक है, केवल माइनस का जो है अंतर होता है, तो integration में भी वही से लफड़ा होता है। तो इसको जो अलग अलग करेंगे, ये आएगा x square by two into cos inverse x plus one by two. अब देखिए ध्यान से, इसको वन अपान इसको अलग कर दो, वन माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस, जब इसको इसके नीचे करोगे ना तो क्या हो जाएगा, one minus x square upon under root one minus x square. अब आप इंटरमीडिएट में हैं, थोड़ा बहुत मैथमेटिकल कैलकुलेशन आपको आता होगा। बोले अच्छा हमको सब आता है, वो तो अच्छी बात है। Cos inverse x plus one upon two, ये अभी हम कुछ नहीं कर रहे हैं, इसको लिखा रहने दो। देखो अगर कहीं पर ये रूट है, ये रूट नहीं है, यानी ये रूट ऊपर चढ़ जाएगा तो ये बन जाएगा under root one minus x square d x. अब इसको अलग अलग इंटीग्रेट कर देते हैं, है ना। देखिए तो ये हो जाएगा आपका x square upon two into cos inverse x plus one by two integral one upon under root one minus x square d x अलग कर देंगे और minus one upon two integral under root one minus x square d x अलग कर देंगे। अब ये one upon root a square minus x square का फॉर्मूला अलग होता है और root one minus x square का फॉर्मूला अलग होता है। तो देखिए इसको करेंगे तो आएगा x square by two into cos inverse x plus one by two. यहीं पे गाड़ी फंस गई, गाड़ी फंस गई in the sense one upon under root one minus x square का इंटीग्रल साइन इनवर्स एक्स भी होता है और माइनस कॉज इनवर्स एक्स भी होता है। तो चूंकि यहाँ पर हमारा जो हीरो है वो कॉज इनवर्स एक्स है, इसलिए इसको हम लिखेंगे minus cos inverse x. Answer mismatch भी कर सकता है क्योंकि वो साइन इनवर्स एक्स लिख सकते हैं, ठीक है, तो कोई बात नहीं है। आपको ये ध्यान होना चाहिए कि जहाँ पर साइन इनवर्स एक्स है वहाँ माइनस कॉज इनवर्स एक्स लिखा जा सकता है, ठीक है। माइनस वन बाई टू। अब देखिए ये root a square minus x square का जो फार्मूला होता है उसे आपको याद होना पड़ेगा, ठीक है। मैं अलग कहीं फार्मूला लिख देता हूँ, यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर लिख देता हूँ। Under root a square minus x square d x को जब इंटीग्रेट करेंगे, इसका फार्मूला होता है तो होता है वन बाई टू, बाहर लिख दीजिएगा, आएगा x under root a square minus x square plus a square sine inverse x upon a plus a square sine inverse x upon a. बस यही गाड़ी यहाँ भी फंस गई, क्योंकि ये जो साइन इनवर्स एक्स अपान ए है ना, जब हम इसको इंटीग्रेट कर रहे होंगे, जब फार्मूला अप्लाई किया गया होगा, तो सिंपल सी बात है ये, ये फॉर्मेट आया होगा और इसका इंटीग्रल साइन इनवर्स एक्स भी होता है और माइनस कॉज इनवर्स एक्स भी होता है। तो ये साइन इनवर्स भी लिख सकते हैं और माइनस कॉज इनवर्स भी लिख सकते हैं, दोनों चीज़ें लिखी जा सकती हैं। हम साइन इनवर्स लिखेंगे, काहे हमारे, हमारा मन, भाई हम काहे के लिए लिखें, देखो लिखते हैं इसमें क्या फॉर्मूला क्या आ गया, वन बाई टू बाहर कर दो, x under root one minus x square plus a square तो वन हो जाएगा। हम चाहें तो साइन इनवर्स एक्स पाने को हम माइनस कॉज इनवर्स लिख सकते हैं, तो ये माइनस लगा करके यहाँ डायरेक्ट कॉज इनवर्स एक्स कर दो, चलेगा, लिख सकते हैं, प्लस कांस्टेंट। ये मेरा आंसर आ गया। थोड़ा सा इसको अमेंड कर दो तो ये क्या आएगा, x square by two cos inverse x minus one by two cos inverse x minus one by four x under root one minus x square plus one by four into cos inverse x plus c. यहाँ पर आंसर मिसमैच भी कर सकता है, क्योंकि जो आपने sine inverse x by a हमने लिखा फार्मूला, वहाँ पर माइनस कॉज इनवर्स एक्स भी लिखा जा सकता है, ठीक है। अब थोड़ा सा चूंकि इसके पास भी कॉज इनवर्स है, इसके पास भी कॉज इनवर्स है, ये भी कॉज इनवर्स वाले हैं, तो ऐसा करते हैं कि हम यहाँ एक तो कॉज इनवर्स एक्स कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा x square by two minus one by two, और यहाँ बचेगा प्लस का वन बाई फोर और माइनस का one by four x under root one minus x square plus c. इसको थोड़ा सॉल्व कर लीजिएगा। यहाँ फोर एलसीएम ले लो, तो ये आपका cos inverse x by four नीचे आएगा, यहाँ क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, देखो यहाँ माइनस का टू आएगा और प्लस का वन आएगा, तो माइनस का वन हो जाएगा, माइनस का वन और minus one by four x under root one minus x square plus c. मेरे हिसाब से यही आंसर होगा। एक बार मैच कर लेते हैं, अ, मैच कहाँ से लिंक करें, cos inverse x by four two x square minus one minus x by four root one minus x square. हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, मतलब ये फार्मूला बन सकता है, है ठीक है, मतलब ये यहाँ पर मिसमैच हो सकता है, ये जो हमने कॉज इनवर्स लिखा ये साइन इनवर्स एक्स भी हो सकता है। तो this is the question number ninth. देखिए क्वेश्चन कहता है nine tenth integral sine inverse x का होल स्क्वायर। एक तो साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रल नहीं होता पहली बात, अभी होल स्क्वायर और खतरनाक है। तो एक तो तरीका होता है इंटू वन मान के इसको इंटीग्रेट कर दो, अभी हमने बताया था। दूसरा तरीका ये होता है कि जो लफड़ा क्रिएट कर रहा है ना, लेट साइन इनवर्स एक्स को हम मान लेते हैं थीटा, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, साइन थीटा, इनवर्स का लफड़ा हटा रहे हैं, ठीक है। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो dx की वैल्यू क्या होगी, कॉस थीटा डी थीटा। इसको उठा के यहां रख दो, so I is equal to क्या हो जाएगा, इसको आपने थीटा माना है तो ये थीटा स्क्वायर हो गया और डी एक्स क्या हो गया, कॉस थीटा डी थीटा। जो अब यहाँ पर देखो theta as a x treat किया जाएगा, यानी ये एक तरीके से एक्स स्क्वायर कॉस एक्स लिखा हुआ है, और ये आप यहाँ पर आई लेट लगा सकते हैं, ठीक है। ये एल्जेब्रिक होगा, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल होगा। और आई लेट के हिसाब से जरा देखिए, लेट के क्वेश्चन लगाते हैं, ये एल्जेब्रिक या ट्रिग्नोमेट्रिकल, पहले कौन आ रहा है, पहले एल्जेब्रिक आ रहा है, तो एल्जेब्रिक को फर्स्ट फंक्शन मान लीजिएगा। तो क्या होगा, first function into integral of second function. देखिए ध्यान रखिए, कोई स्टेप ओमिट नहीं करेंगे, मतलब स्किप नहीं करेंगे कि जंप मार गए। माइनस, इसमें इंटीग्रल साइन अभी मत लगाइएगा, इसे पहले लिखो d by d x d theta of theta square into integral of cos theta d theta. जो भी रिजल्ट आएगा उसको ब्रैकेट बंद करेंगे, इस ब्रैकेट की सेहत के हिसाब से इंटीग्रल का साइन लगाएंगे। बहुत लोग क्या करें, इतना बड़ा इंटीग्रल लगा दिया और ये भाई साहब ब्रैकेट यहाँ लगा हुआ है, ये इंटीग्रल इसके पैरों में पड़ा हुआ है, तो इंटीग्रल का साइन थोड़ा दमदार होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि पूरे फंक्शन को इंटीग्रेट कर रहा है तो पूरा फंक्शन उसमें कवर होना चाहिए। ये हो गया डी थीटा, तो ये आ गया थीटा स्क्वायर। कॉस थीटा का इंटीग्रल क्या होता है, sine theta minus integral theta square का differentiation two theta into cos theta का साइन थीटा डी थीटा। लफड़ा अब ये खत्म नहीं हुआ, यहाँ पर फिर प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक नोट कर लें, समझ के करिएगा। हमने क्या कहा, प्लस माइनस की गलती होने के चांसेस यहाँ बहुत होते हैं, ठीक है, और चूंकि वीडियो आगे बढ़ जाता है तो कंफ्यूजन हो जाता है। तो ये I is equal to क्या हो गया, theta square sine theta minus two बाहर कर दो और यहाँ लगा दो फिर product rule. First function theta into integral of second function sine theta d theta minus differentiation of theta into integral of sine theta d theta. ये वीडियो आ रहा उसमें नहीं आ रहा, थोड़ा सा इसको टर्न कर देते हैं, कैमरे को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं जिससे कि काहे के लिए रब करना पड़े। और ये पूरा जो रिजल्ट है ना, इसका हम होल इंटीग्रल कर देंगे थीटा के रिस्पेक्ट में और ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब तो पूरा आ रहा होगा, हाँ ठीक है आ रहा है। देखो is equal to theta square into sine theta minus two बाहर कर दिया, ये ब्रैकेट वाला ये वाला बंद है, थीटा साइन थीटा का इंटीग्रल क्या होता है, साइन एक्स का इंटीग्रल क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, तो माइनस कॉस थीटा हो जाएगा, माइनस इंटीग्रल थीटा का डिफ्रेंसिएशन वन, साइन का माइनस कॉस थीटा और डी थीटा, प्लस माइनस की गलती। अच्छा प्लस सी जो है वो आप फाइनल आंसर लिखने के बाद भी ऐड कर सकते हैं या आप प्लस सी लिखते जाइए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हम फाइनल लिखेंगे theta square sine theta minus, अभी हम ब्रैकेट नहीं खोल रहे हैं, थीटा माइनस का theta cos theta ये माइनस माइनस प्लस हो गया, कॉस का इंटीग्रल क्या होता है, साइन थीटा। अब इंटीग्रल हो चुका है इसलिए हम यहाँ पर सी प्लस कर देंगे, it is a constant of integration. अब ब्रैकेट खोल दो, theta square sine theta minus minus plus two theta cos theta minus two sine theta. अब देखो जो थीटा का एजम्पशन था वो मेरा पर्पस सॉल्व कर रहा था, ठीक है, और वही है मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं है, यूँ जा रहे हैं जैसे हमें जानते नहीं है। अब मेरा मतलब निकल गया, भाड़ में जाए इसकी ऐसी तैसी, क्या करेंगे, जहाँ अकेला थीटा है वहाँ लिख दो साइन इनवर्स एक्स, और जहाँ साइन थीटा है वहाँ लिख दो एक्स, और जहाँ कॉज है उसको थीटा में साइन में कन्वर्ट कर दो। तो देखिए ये थीटा है, थीटा क्या लिखा जाएगा, अच्छा ये साइन थीटा की वैल्यू क्या है, एक्स है, तो आएगा x into sine inverse x का whole square plus two, theta की वैल्यू क्या है, साइन इनवर्स एक्स, और कॉस थीटा को क्या लिखेंगे, under root one minus sine square theta, यानी one minus x square minus two x plus c. ये भी आंसर को छोड़ दीजिए। एक चीज़ और, अगर आप प्रोडक्ट रूल लगाते और sine inverse x into one मानते और वन का इंटीग्रेट करते, क्योंकि साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रल होता नहीं है तो रिजल्ट सेम आता, उसमें भी आपको यही आंसर मिलता, ठीक है। तो this is the question. Solution check कर लेते हैं आंसर से क्या आ रहा है, ये कहाँ गया, क्वेश्चन नंबर है tenth, x sine inverse x whole square minus two sine inverse x root one minus x square minus two x, अरे वाह राजा बेटा हो गए हम, वेरी गुड, ठीक है। This is question number tenth. देखिए एलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि x cos inverse x upon root one minus x square. Integral का रूल ये कहता है कि भैया ये इंटीग्रेबल हो जाएगा तभी इंटीग्रेट होगा, पहली बात। जो दिक्कत क्रिएट करे उसको टी मान लो, शर्त यह है उसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। अगर मैं कॉस इनवर्स एक्स को थीटा मान लेता तो इसका differentiation one upon root one minus x square present है, इसलिए हम यहाँ पर इसको थीटा या टी मान के चलेंगे, ठीक है। हमने मान लिया कि let cos inverse x is equal to t, तो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, minus one upon root one minus x square d x is equal to d t. और दूसरी बात ये भी जरूरी है कि पूरा का पूरा फंक्शन टी में कन्वर्ट होना चाहिए। तो हम यहाँ पर चाहें तो टी की वैल्यू क्या ले सकते हैं, कॉस एक्स की वैल्यू क्या ले सकते हैं, कॉस टी भी ले सकते हैं। अच्छा देखिए ज़रा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर आपका डी एक्स अपान, यानी यहाँ पर इधर क्या लिखा हुआ है, d x upon root one minus x square को क्या लिख सकते हैं, माइनस डी टी। तो इसको लिख दो माइनस डी टी, लिख दो उठा के value, so I is equal to क्या आएगा, देखिए ये जो अकेला एक्स है वो हो जाएगा कॉस टी, ठीक है, इसको आपने क्या माना है इंटू टी, और ये क्या हो जाएगा माइनस डी टी। तो देखिए ये आपका इंटीग्रल क्या आएगा, minus t cos t d t आ गया। कुछ पहचान में आ रहा है ये?
ये प्रोडक्ट रूल लग जाएगा ना, x sine x x cos x, इसको रब कर रहा हूं मैं, ठीक है। और प्रोडक्ट रूल में क्या होता है, आईलेट के हिसाब से ये एल्जेब्रिक है या ट्रिग्नोमेट्रिकल है, तो फर्स्ट किसको मानेंगे, एल्जेब्रिक। और ध्यान रहिए टी के रेस्पेक्ट में आप इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो जब इसको इंटीग्रेट करेंगे माइनस को आप डिस्टर्ब मत करिए, माइनस को बाहर निकालने दो। क्या होता है, first function t into integral of second function minus differentiation किसके रेस्पेक्ट में, टी के रेस्पेक्ट में, इंटू टी का differentiation into integral of cos t d t, और जो भी इसका रिजल्ट आएगा उसका होल इंटीग्रल कर देंगे। माइनस की गलती नहीं होनी चाहिए, इसलिए माइनस को हमने बाहर लिख दिया है, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस टी, कॉस टी का integral sine t, sine t minus whole integral t का डिफ्रेंसिएशन वन, कॉस टी का साइन टी, डायरेक्ट लिख दिया साइन टी डी टी, और प्लस सी अभी नहीं लगा रहा हूँ, माइनस, अब माइनस को अंदर ले जा रहा हूँ, टी साइन टी। अब देखो <clears throat> माइनस जाएगा यहाँ पर, हो जाएगा प्लस, लेकिन साइन टी का इंटीग्रल फिर माइनस कॉस टी होता है, तो ये प्लस माइनस का फिर आ जाएगा कॉस टी प्लस सी। अब सी लिखेंगे। अब देखिए ये टी हमने एज्यूम किया था, अब इसको गायब कर दो, जहाँ अकेला टी है वहाँ लिखोगे कॉस इनवर्स एक्स, और जहाँ पर एक्स बराबर क्या लिखा था कॉस टी, तो देखिए माइनस टी को क्या लिखेंगे हम, cos inverse x. Sine t की वैल्यू हमको नहीं मालूम, कॉस टी की वैल्यू मालूम है एक्स, तो इसको क्या लिखेंगे, under root one minus cos square t minus cos t plus c. अब मान रख दो तो आएगा minus cos inverse x under root one minus x square minus cos t की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस सी। तो दिस इज योर integration, ठीक है। हाँ ये पहले ये बाद में लिख सकते हो, वो एक अलग बात है, दिस इज योर आंसर, ठीक है। <clears throat> Question number twelve, integral of x sec square x. देखो दोनों का इंटीग्रल हो सकता है, दोनों का डिफ्रेंसिएशन हो सकता है, लेकिन अगर मैं कहीं गलती से इसका इंटीग्रल कर दिया तो x का integral x square by two value और बड़ी हो जाएगी, ठीक है, इंटीग्रल खत्म नहीं होगा कभी। आईलेट के हिसाब से ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है, ये एल्जेब्रिक है। पहले कौन आ रहा है, एल्जेब्रिक, तो एल्जेब्रिक को फर्स्ट मानेंगे। क्या होता है, first function into integral of second function का integration minus d by d x of first function into integral of second function, जो भी आएगा इसका रिजल्ट ये वाला, इस वाले रिजल्ट का फिर होल integration करेंगे x के रिस्पेक्ट में, ठीक है। चूंकि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल होता है इसलिए हमने कोई कन्वर्जन नहीं किया, अदरवाइज हमको इस उस टर्म में कन्वर्ट करना पड़ता जहां इसका इंटीग्रल होता है। अगर इसका ना होता तो सेक स्क्वायर का इंटीग्रल क्या होता है, tan x minus integral x का डिफ्रेंसिएशन वन और सेक स्क्वायर का integral tan x d x. अब देखिए x tan x माइनस टेन एक्स के इंटीग्रल दो होते हैं। टेन एक्स का जो इंटीग्रल एक पढ़ाया गया है आपको, टेन एक्स का integral minus log cos x भी होता है, लॉग कॉज एक्स भी होता है और एक लॉग सेक एक्स भी होता है। हमने tan x, sec x, cot x इनके सबके इंटीग्रल का वीडियो अपलोड कर रखा है, उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक नहीं देंगे हम, अब सबके थोड़े लिंक देते हैं, फार्मूले आप सर्च करिए, थोड़ा बहुत याद होना चाहिए ना यहाँ पर। जिसका हम क्या कर दें, लॉग सेक एक्स कर देते हैं तो minus log sec x plus c. ये ध्यान रखिएगा, ये माइनस लॉग कॉज एक्स भी हो सकता है, ये फार्मूला भी अप्लाई हो सकता है, दोनों फार्मूले सही हैं, ठीक है। This is question number twelfth. अच्छा एक बात ध्यान रखिएगा, लॉग जो होता है ना वो निगेटिव लॉग डिफाइंड नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर मॉड लगा दिया जाता है। जितने भी लॉग के फार्मूले लगाएंगे वहाँ पर मॉड लगाना ना भूलिए, ठीक है। वो हम जरा आगे देखिए, ये टेन इनवर्स एक्स है। पहली बात तो सिंगल फंक्शन है और वो भी इंटीग्रेट हो नहीं सकता, और हमने कहा था जब सिंगल फंक्शन हो और इंटीग्रेट ना हो तो क्या करेंगे, <clears throat> इसमें इंटू वन कर देंगे और इसको एल्जेब्रिक मान लेंगे। तो इनवर आईलेट के हिसाब से पहले इनवर्स आता है फिर एल्जेब्रिक आता है, और हमने कहा जो पहले आएगा उसको फर्स्ट मानेंगे, दूसरी बात अगर उसका इंटीग्रल नहीं होता तो फर्स्ट माना जाएगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट फंक्शन क्या हो जाएगा, tan inverse x into integral of second function minus differentiation of first function into integral of second function, जो भी रिजल्ट आएगा उसका हम फिर से होल integration कर देंगे। तो देखिए टेन इनवर्स एक्स, वन का integral x, x into x, x square मत कर देना, वो एंगल है, वो एक्स एल्जेब्रा है, माइनस जब टेन इनवर्स एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा one upon under root, sorry root नहीं होता है, one upon one plus x square into x d x. अब यहाँ पर थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखिए इसको इंटीग्रेट कैसे करें, अगर हम इसको टी एज्यूम कर लें तो इसका डिफ्रेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है, तो यहाँ पर एजम्पशन किया जाएगा। हमने क्या किया यहाँ पर, लेट वन प्लस एक्स स्क्वायर को हमने टी एज्यूम कर लिया। ये फेयर वर्क है, it is not rough work, ये वहाँ पर शो करना पड़ेगा। और अगर ये बहुत हौच पौच लिखा हो कहीं पर तो I one मान के अलग से इंटीग्रेट कर दो, बाद में वैल्यू उठा कर रख दो। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, two x d x is equal to d t. चूँकि मेरे पास यहाँ पर एक्स डी एक्स है तो एक्स डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, one by two d t, रख दो यहाँ उठा करके। So I is equal to क्या निकलेगा, ये तो आ गया x tan inverse x minus integral. देखो एक्स डी एक्स को क्या लिखेंगे, d t by two, one by two बाहर कर दो, upon t, one upon t d t का इंटीग्रल क्या होता है, वन अपान एक्स का इंटीग्रल आपको लॉग एक्स बताया गया है, तो यह आएगा आपका x tan inverse x minus one by two log t mod plus c, हो गया इंटीग्रल। अब टी का मान रख दो उठा करके, तो x tan inverse x minus one upon two log mod t is what, one plus x square plus c.
तो this is the question number 13 solution. समझ में आ रहा होगा, राइटिंग थोड़ी गंदी है, लेकिन अब क्या बताया जाए, अभी सही में हम सही नहीं कर सकते राइटिंग, समझा सही सकते हैं, ठीक, नोट कर लीजिए इसको। क्वेश्चन 14 कहता है integral of x log x का होल स्क्वायर। देखिए पहली बात तो लॉग एक्स का इंटीग्रल नहीं होता, और वैसे भी ये दो फंक्शन है, लॉग है और फर्स्ट फंक्शन एक्स है, तो एक्स को इंटीग्रेट कर देंगे। अब आप कहेंगे आई, आई लेट के हिसाब से वैसे भी ये फर्स्ट माना जाएगा लॉग, तो क्या फॉर्मूला होगा, फर्स्ट फंक्शन बोले तो लॉग एक्स का होल स्क्वायर। ध्यान रखिए लॉग एक्स का स्क्वायर नहीं है, अगर ये लिखा होता लॉग एक्स का स्क्वायर तो ये बन जाता टू लॉग एक्स, लेकिन ये लॉग एक्स का होल स्क्वायर है इसलिए ये ऐसा नहीं बनेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। तो इंटू एक्स का इंटीग्रेट करें क्या आएगा, अब डायरेक्ट कर रहा हूं मैं, x square by two minus, इसको डिफ्रेंशिएट करो, d by d x of log x का whole square into integral of one x d x का जो भी वैल्यू आएगी उसका होल integration करेंगे। तो ये तो पहले लिख दो, थोड़ा सा अच्छा रहेगा, x square by two into log x का होल स्क्वायर माइनस, अब देखो लॉग एक्स का डिफरेंस, लॉग एक्स के होल स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, इसको आप मन में एक्स मानेंगे, इसका होगा टू लॉग एक्स, और लॉग एक्स का करेंगे तो वन पान एक्स आएगा, और एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, एक्स स्क्वायर बाई टू, जो भी ये रिजल्ट आया है इसका दोबारा इंटीग्रेट करना पड़ेगा। टू से टू कैंसिल हो गया, एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो गया, यहाँ पर एक्स लॉग एक्स बच गया। अब एक्स लॉग एक्स फिर प्रोडक्ट रूल लगेगा क्योंकि इसका integration डायरेक्ट नहीं लिख सकती। तो x square by two into log x का होल स्क्वायर माइनस बाहर लगा रहने दो। यहाँ क्या करेंगे, एक्स आपका एल्जेब्रिक है, लॉग एक्स लॉगरिथमिक है, तो लॉग को फर्स्ट मानेंगे, डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं, लॉग एक्स इंटू एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, x square by two minus log x को डिफ्रेंशिएट करो, d by d x of log x into integral x d x करोगे, जो भी रिजल्ट आएगा उसका क्या करोगे, उसका होल integration कर दोगे, ठीक है। माइनस प्लस की गलती नहीं होनी चाहिए और बहुत जल्दबाजी भी ना करिए। अब आप कहेंगे हमसे कह रहे हो जल्दबाजी ना करिए और आप बता रहे हो कैलकुलेशन देखे लेना कहीं मिस्टेक ना हो जाए। अरे मैं बड़ा हो गया हूँ, है ना, हमारी तो हमें कौन एग्जाम देने जाना है, ज़्यादा होगा तो कमेंट में लिखोगे, अभी माइनस में नहीं आता तो उसको, लेकिन ध्यान दे देना <clears throat> गलती होगी नहीं वैसे। तो ये हो जाएगा x square by two into log x का होल स्क्वायर माइनस, अभी बंद करते हैं ब्रैकेट, ये हो जाएगा x square by two into log x minus, देखिए लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन बाई एक्स, x का integration x square by two और इसका फिर integration करेंगे ये, अभी कांस्टेंट नहीं प्लस किया, एक एक्स एक एक्स कट जाएगा, टू बार निकाल लो, ठीक है। अब देखिए ये क्या आएगा, x square by two into log x का होल स्क्वायर माइनस ये आएगा x square by two into log x minus, देखो ये वन बाई टू बाहर कर दो और एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, x square by two plus c, बस ये आंसर आ गया। अब थोड़ा ब्रैकेट खोलने का कष्ट करें तो अपने आप आंसर आने का कष्ट कर लेगा वो, तो ब्रैकेट खोल दीजिए उठा करके, तो ये क्या हो जाएगा, ये आएगा x square by two into log x का whole square minus x square by two into log x plus one by four into x square plus c. अब चूंकि यहाँ पर कोई चीज़ कॉमन लेने का कोई मतलब नहीं है, चाहो तो इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हो और चाहो तो ये आंसर छोड़ दो, जो चाहो वो कर सकते हो, भाई तुम्हारा घर है, तुम्हारी खेती है, जी यहीं पर आंसर को छोड़ दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। This is question number fourteen. देखिए x square plus one log x, this is question number fifteenth. यहाँ भी वही बात है, इस पूरे को हम अलग नहीं करेंगे। अगर मैं अलग अलग ब्रैकेट खोल देता हूँ तो फिर एक्स स्क्वायर के साथ भी लॉग एक्स आएगा और वन के साथ भी लॉग एक्स आएगा, तो फिर अलग अलग रूल लगाना पड़ेगा प्रोडक्ट का। तो इसको <coughs> एक मान लेते हैं, तो क्या आएगा log x into integral of second function, ठीक है, चूंकि लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता नहीं है और डी सॉरी integration नहीं होता है, d by d x of log x into integral of x square plus one, जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल integration यहाँ कर देंगे, ठीक है। फार्मूला मालूम है, वही फार्मूला बार बार अप्लाई हो रहा है। तो ये आएगा लॉग एक्स, तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स स्क्वायर का इंटीग्रल क्या होगा, x cube by three, one का एक्स हो जाएगा माइनस इंटीग्रल लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन बाई एक्स और इसका क्या होगा x cube by three plus x, bracket बंद, स्मॉल ब्रैकेट बंद करो, इंटू डी एक्स। अब थोड़ा दिमाग लगा लेते हैं, बोले अरे इतनी कठिन चीज़ लगाने की बात कर रहे हो, x cube by three plus x in bracket log x. एक मिनट जरा थोड़ा इसकी रिफिलिंग कर लें, ना रिफिलिंग नहीं करते हैं, माइनस, देखिए यहाँ से x कॉमन लेके इसका x कैंसिल हो जाएगा ना, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा x square by three plus one और इसको इंटीग्रेट कर दो तो इसका हो जाएगा x cube by three plus x in bracket into log x minus, देखो ये वन बाई थ्री है, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब बाई थ्री हो जाएगा माइनस एक्स का वन, वन का एक्स प्लस सी। इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लो, अगले स्टेप में क्या करोगे, इस थ्री को हटा देना और यहाँ पर नाइन कर देना। This is your answer question number fifteen. Okay, ये क्वेश्चन नंबर जो 16 है ना, इसके कई तरीके होते हैं। कुछ एजम्पशन भी आप कर सकते हो, बिना एजम्पशन के भी कर सकते हो। देखिए नियम ये है कि अगर मैं ब्रैकेट खोलता हूँ तो e to power x sine x plus e to power x cos x दो हो जाएंगे। एक का आईलेट लगाएंगे, दूसरा अपने आप उससे मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा तरीका ये होता है कि मैं यहाँ पर e to power x sine x को टी मान लेता हूँ। मैं दोनों मेथड से बता रहा हूँ। मैंने फर्स्ट मेथड ये बनाया, फर्स्ट मेथड मैं मान लेता हूँ कि मैं इसको टी मान लेता हूँ। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा first function into sine x का cos x plus second function into e to power x का e to power x d x is equal to d t. फायदा ये हो गया कि पूरी चीज़ डी टी लिखी हुई है, मतलब आपको रखने की जरूरत ही नहीं है। So I is equal to क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, यानी वन डी टी, इसका इंटीग्रल टी हो जाएगा प्लस सी, टी का मान रख दो तो e to power x sine x plus c. तो एक तो ये आंसर हो सकता है, ठीक है, ये भी एक तरीका है। दूसरा तरीका ये है, जो सेकेंड मेथड ये है कि इसको ब्रैकेट खोल के अलग-अलग प्रोडक्ट रूल के लिए दिमाग लगाते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा e to power x sine x अलग कर दो डी एक्स और plus e to power x cos x अलग कर दो। अब यहाँ एक लफड़ा है, लफड़ा इन द सेंस जब ऐसा होता है कि ए का डिफ्रेंसिएशन कहीं प्रेजेंट दिखता है तो हम यहाँ पर आईलेट लगाएंगे और ये अपने आप कैंसिल हो जाएगा। लेकिन ये समझ में नहीं आता है कि आईलेट को ये फॉलो करेगा या ये, ये फॉलो करेगा, कोई एक है जो फॉलो करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे समझ में नहीं आता है, अदरवाइज कोई और क्वेश्चन होता, मान लिया, मान लिया सेक स्क्वायर एक्स होता है और वहाँ पर टेन एक्स होता तो हम जान जाते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेट करने पर टेन एक्स आता है, दिख जाता। लेकिन होता क्या, साइन का डिफ्रेंसिएशन कॉस, साइन का integration भी कॉस, मतलब माइनस में हो जाएगी वैल्यू। तो हम फिलहाल इसमें आईलेट लगाते हैं। तो आईलेट के हिसाब से फर्स्ट किसको मानेंगे, साइन एक्स को, तो आएगा sine x into integral of second function minus differentiation of first function into integral of second function, जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल integration कर देंगे। ये हमने आईलेट लगाया, इसमें नहीं लगाएंगे, एक में प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, एक को ऐसे ही लिख देंगे, और ये ऐसे ही लिख दिया integral of e to power x cos x d x, आ रहा है ठीक। अब देखिए खोलिए इसको, sine x e to power x का differentiation e to power x integration minus integral of sine x का differentiation cos x into e to power x d x, और उधर क्या लिखा हुआ है, integral of e to power x Cos x d x plus c, ये अपने आप कैंसिल हो गया, पूरा पूरा सेम डिटो मैच कर रहा है, तो ये आएगा e to power x sine x plus c, तो ये इसका इंटीग्रल है। तो ये 16 क्वेश्चंस हैं, क्योंकि एक साथ अगर हम वीडियो पूरे पूरी साइज डालेंगे तो बहुत लेंदी हो जाएगा और ज़्यादा देखने की आपकी आदत नहीं है, ठीक है, आपको स्किप कर करके देखते हैं, तो ध्यान से कर लीजिएगा। अगर आपको किसी टॉपिक में किसी पॉइंट में कोई दिक्कत हो तो you can write in the comment box, कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, नमस्कार। Next in the next video, ये बताना भूल गए थे।